नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे यूपी बोर्ट रिजल्ट 2020 तो दोस्तो आज आपकी तारी को चुकी है 29 मार्च 2020 के हम बड़ी अप्डेट्स देखने वाले और बात करेंगे सबसे पहले टूडे ब्रेकिंग न्यूज जी यहां दोस्तो आज की बड़ी अप्डेट्स क्या रही है और दोस्तो आप यहां से देखे सबसे पहले रिजल्ट तो दोस्तो अभी हम उसका आपको लिंक द उसके बाद दोस्तो हम यह भी डिसकत करेंगे इस समय दोस्तो देखें सबसे बड़ी अप्डेट्स यह आ रही है आपकी कि कोवीड-19 को लेकर जी हां दोस्तो कोरोना वायरस एक मार्स के बाद यूपी में बाहर से आए हर नागरित की होगी जाच जराभी सक हो तो करें कार ऐसा दोस्तो अभी CM योगी का एक बड़ा फैसला आया है जी यह दोस्तो हमारे मुखी मंतरी जी का तो चली दोस्तो एक एक करके सारी अपडेट्स को हम देखते हैं सबसे पहले दोस्तो देखे यूपी बोर्ट दस्वी यह हाई स्कूल और यूपी बोर्ट बार्वी इंटर्मीडेट के छात्रों को अपने रिजर्ट का इंतजार है दोनों कच्छाओं के पेपर मार्च के पहले सब्ता तक हत्म हो गय थे मुल्यांकर का काम चल रहा है हालाकि कोरोना वाइरस संक्रमण के फैलने और लॉकडाउं के चलते इसमें बादा आई है पिछले साल यूपी बोर्ट दस्वी और बार्वी का रिजर्ट अप्रेल के अंतिन सब्ताम में जारी कर दिया गया था इस बार दस्वी और बार्वी बोर्ट की परिच्छा में पंजिकरत 56 से जादा चात्र चात्र हैं पंजिकरत थे हैं नतर्च 56 लाग से जादा दोस्तों 4.5 लाग से जादा चात्र चात्र हों ने परिच्छा छोड़ भी दी थी सोचे 4.5 लाग से अधिक शात्रों ने और करीब 3.5 करोड कौपियां जाची जाने जीना 2.5 करोड से अधिक कौपियां है इस बार UP Board की कापिया पहली बार CCTV और Vice Recorder की निगरानी में जाची जा रही है तो दोस्तों यह है पूरा मामला अब दोस्तों जारा हम आपको एक बात और बताते हैं पिछले साल का रिजर्ट कैसा था देखली पिछले वर्स UP Board 10 में हाइज स्कूल में दोस्तों 80.07 प्रिसिशत विद्यार्ती और UP Board 12 या इंटर में 70.06 प्रिसिशत विद्यार्ती पास हुए थे हाइज स्कूल वा इंटर दोनों में ही लड़कियों का प्रदर्शन लड़कों से बेतर रहा UP Board हाइज स्कूल में 83.98 प्रिसिशत लड़किया और 76.66 प्रिसिशत लड़के पास हुए थे जबकि दोस्तों इंटर में आपका 76.46 लड़किया पास हुए थे हाइज स्कूल में बागपद बड़ावर के स्री राम SM Inter College की छात्रा तनूत उमर्द में 500 में से 2489 अंक हासिल कर टॉप किया था जबकि इंटर में कानपूर के उमकार रेश्वर्थ सरस्वती विद्या मंदे निकेतन इंटर कॉलेज के छात्रा गौतम रगुवंसी ने 600 में से 583 अंक हासिल करके टॉप किया था तो दोसी यह थे पिछले साल के टॉपर्स अब दोस्त चलिए एक कुछ आपके और सवाल है कि जाने कब तक आएगा यूपी बोर्ड का रेश्वर्ड और दोस्त अधी के कोरोना संकरबड पर लॉक्डाउन के कारण इसमें मुल्यांका नापका रूप चुका है जी या दोस्त आपको पता पूरे देश्विस में लॉक्डाउन चल ला है मतलब कुछ भी काम नहीं हो रहे है तो आपके जो आप बाद में देख रहे हो और हो सकता कि जब तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तब तक आपका रिजल्ट आ चुका हो तो कमेंट बॉक्स में दिएगे लिंक को ओपन आप करेंग दोस्तों और उसके बाद इस लिंक को रिफ्रेस करते रहेगा ताकि दोस्तों कभी आ 12 माई के अंतर तक गोसित किये जाएंगे जियां दोस्तों इस बार जो आपका रिजल्ट है वो समय लग सकता हैं देख में करोना वाइरस के तेजी से बढ़ रहे हैं मामले कि मद्दे नजर मंगलवार को देख बर में अगले 21 दिनों के लिए राष्टी ये बंद या लॉक विविन परिष्टा केंदरों पर यूपी बोड की कचचा 10 और 12 कंचा मतलब परिच्चा के लिए 56 लग से अधिक छात्रों ने इस परिच्चा में इस्ता लिया था ऐसा नुमाने के दस्वें 12 कच्चा थीक है ना बोड परिच्चा के लिए UP बोड का प्रेडाम 2020 अधिकार दोस्तो कोरोना वारत का समापन नहीं हो जाता तब तक आप मान के चलिए कि आपको रिजर्ट भी जारी नहीं हो पाएंगा। तो दोस्तो देखे आथ CM योगी जी ने आपके लिए कौन सी नई बाते कहीं उसको जरा देखते हैं। योपी CM योगी अधितनाथ ने रभी बार सुबे कौरोना से निपटने को लेकर अधिकारियों के साथ बैटक की इस दोरान योगी ने एक मार्च के बाद योपी में बाहर त्याय हर नागरी की निगरानी और हेल्थ जाच करने के निर्देश दियें। योगी जी ने कहा कि जरा भी सक हो तो कॉअरंटाइन करें। लोगों को 14 दिन का हेल्थ प्रोटोकॉल का पालन कराया जाए। योगी जी ने कहा कि कुरोना के चलते जो दोस्ता पुद्यम संस्तान बंद रहें उन संस्तानों को उनके हर करमचारी को वेतन देना ही होगा अधिकारी वेतन दिलाएं हर गरीब, दिहाडी, मजदूर को सरकार एक हजार पे देगी वो भले ही प्रदेश के किसी भी कोने में हो इनको धूड़िये और पैसा पहुचाईएं, योगी जी ने कहा कि वे मानवी अपील हैं, मेरी पूरे प्रदेश में अलप वेतन भोगी, स्रमिकों या गरीबों से मकान माली क्या किराया ना लिया जाएं जी या दोस्तों इसमें फिलाल आपसे पैसे ना लिया जाएं तो बहतर होगा, अगर आप लोग कहीं पर किराय के कमरे में रहते हैं योगी जी ने कहा कि यूपी में जो भी आ गए हैं या पहले से रह रहे हैं, उनकी पूरी जिम्मेदारी हमारी सरकार किया मतलब उन्हें बोजन, सुद्ध, पानी, हवा देंगे उनके चलते बाकी लोगों के स्वास का कोई खत्रा भी नहीं पैता होने देंगे, वो अपने राज्य में नहीं जाना चाते तो कोई बात नहीं है, सबकी हिपाज़त मेरी जिम्मेदारी हैं जो बारी राज्यों के कामगार हैं, उनकी दैनिक जरूरतों और आर्थिक जरूरतों की चिंता करे अधिकारी ताकि वे अपने राज्यों के लिए पलायन ना करें जो चुनोती हमारे राज्य पर आई है, पलायन के चलते हम नहीं, चाहते की बाकी राज्यों को सामने मतलब यह चुनोती आजाएं। तो दोस्तों आपर देखें, CM योगी जी ने इस पर निर्देत दिया है कि किसी भी बकाय, चलते बिजली, पानी के कनेक्शन ना काटा जाएं। हर चिले में DM सामानों की लिष्ट की कीमत लगाएं, उसका पालन कराएं, जो जमा कोरी की गड़बर करें, उनके किलाब FIR समेत कड़ी कारवाई की जाएं। तो दोस्तों देखें इस समय आपके, देश में 200 अब तक 20 से ज्यादा लोगों ने दम तोड़ दिया है हमारे देश में, और देखें, सबसे इंपोर्टेंट चीज आपको हम बताना चाहती है इस वीडियो को दवरान, महराज ते मेरा टाय, बेती के 4 इस्तेदार भी कोरोन से संक्रमित हो गए, होता क्या दोस्तों इस समय आपके घरों में हो सकता है लोग बाहर से आ रहे हैं आपके आध पर दोस्त, ज़रा आप उन पर निगरानी रखिए, जी या दोस्तों अगर आपको लगता है कि बिल्कुल भी उनको खासी जुखाम या कोई भी बीमारी लग जो भी इंसान दोस्तों बाहर से आ रहा है, जी या दोस्तों आपके दिल्ली से मुंबई से आप लोग को पता है कि काफी लोग अपना सर छोड़-छोड़ के दोस्तों निकल रहे हैं इधर-उदर तो दोस्तों जिससे कि आपके गाउं तक ये रोख फैल सकता हमने चाहते ओस्तों कि आपका गवाओं पूरे संकटमें है एक बात याद रगए अगर दोस्तों किसी को भी करोना वाइरस हो जाता है आपके गवाओं में तो पूरा का पूरा गवाओं जी हाँ दोस्तों समझ लिए कि isolation में जाना शियोर समझ जीए पूरे गाउं को दोस्तों बिल्कुल भी बंदिस हो जाएगी ना तो आप गाउं से बाहर निकल पाएगे ना कोई गाउं से मतलब बाहर से अंदर आपेगा तो अगर आपकी दोस्तों यह जिम्मेदारी बंती है अगर आप गाउं में रहते तो गाउं में सहर में रहते तो सह समय आपको डरने की जरूत है हम आपको डरा नहीं रहे लेकिन आपको डरने की जरूत 35 समय अगर आप दर्यांग ने तो दोस्तों आप बिमार पढ़ सकते हैं हमने चाहते कि कोई भी शात्री समय बिमार पढ़े और फिर दीखे काफी दिक्कती होती है कुरोना वाइरस से और सबसे बड़ी दिकत है ventilator को लेकर अगर आपको दोस्तों कोरोना का संक्रमड होता है तो आपको सबसे पहले ventilator की जगरोत पड़ेगी क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सास लेने में आपको तकलीक हो सकती है तो उसके लिए सबसे पहले चीज़े आपको पास होना चाहिए ventilator और दोस्तों यूपी वोड का जो रिजल्ट की बात है उसके लिए हमने जो कमेंट बाक्स आपको लिंक दे रहा है उस लिंक के मादेम से आप अपना रिजल्ट सबसे पहले देख पाएंगे चले दोस्तों फिलाल हम आपको दिखा देते पूरी दुनिया में कोरोना के कितने केशे थैं तो दोस्तों यह ज़ैं आपके सामने पूरा लिष्ट पर ईटली है जहाँपर बान में हजार से अधिक लोग पर परबावी थे हैं कोरोना से, तीसरे पर ुषिसदी चियना है, सबसे महत पूर्ची यह देखें कि दोस्तों जो नए केसिते मिलते मतलब पड़ दे जाच होती है तो देखा जाता है, तो अमेरिका मेंरोड़ एक दिन में 19,000 लोगों को कोरोना पाया गया इटली में दोस्तों एक दिन में 5,900 अधिक लोग मतलब 6,000 के करीब लोग और चाइने दोस्तों देखे सिर्फ एक दिन में 45 केसे जी यहां दोस्तों मतलब आपको यह समझ में आ चुका होगा कि चाइना कुछ न कुछ तो यहां पर धोके बाजी कर रहा है क कि पूरी दुनिया दोस्तों कोरोना बढ़ते जार और चाइना में खत्म कैसे हो सकता है जी यहां दोस्तों जब कोई वारस चाइना से ही बनता है तो देखे काफी दोस्तों दुनिया वाले आप इसको चाइनीज वारस भी कह रहे हैं तो आपको दोस्तों यह बात समझनी प इटले में दोस्तों 10,000 से अधिक लोगों ने अपनी जान गवा दिए हैं, जी यहां दोस्तों एक दिन में 889 लोग मर रहे हैं, और दोस्तों देखें USA में, जी यहां दोस्तों एक दिन में 515 लोगों ने अपनी जान गवाई हैं, दोस्तों यह काफी बड़ा डेटा है, सोच होना चल रहा है मतला वह उन पर इलाज हो रहा उनका तो दोस्त अधी का ब्रीट से लिए आप लोग हमारे साथ बने रहे हैं यो फिलाल आप लोग को हाई स्कूल का जो रिजल्ट या इंटर का रिजल्ट देखना है उसके लिए कमेंट वाक में जो आपको लिंक दे रहा है उ उससे दोस्ता आप लोग अपना रिजल्ट तुरंट देख पाएंगे ठीक है फिर मिलता एकली वीडियो में तब तक के लिए श्ठेक रेक्रेट